सवाल नंबर पंद्रह, आपको यह बताया जाता है कि तेरह सौ इकतीस एक पूर्ण घन है। क्या बिना गुणनखंड किए आप अनुमान लगा सकते हैं कि इसका घनमूल क्या है? इसी प्रकार उनचास सौ तेरह, बारह हज़ार एक सौ सड़सठ और बत्तीस हज़ार सात सौ अड़सठ के घन मूलों का अनुमान लगाए। ठीक है, देखिए आपको घनमूल नहीं ज्ञात करना है, अनुमान लगा करके बता देना है कि इन संख्याओं का घनमूल कितना होगा। ठीक है, और इसका भी घनमूल आपको निकालना है अनुमान लगा करके। तो देखिए अनुमान से किसी संख्या का घनमूल कैसे निकाला जाता है उसके बारे में हम आपको सिखाते हैं। देखिए सवाल नंबर पंद्रह, पंद्रह में आपको ये सब संख्या दिया हुआ है और इन सभी का घनमूल ज्ञात करना है बिना अभाज्य गुणनखंड निकाले हुए। ठीक है, अनुमान के द्वारा निकालना है। तो कैसे निकाला जाता है इसको सीखिए। सबसे पहले क्या करना है कि आपको एक से लेकर के नौ तक, ठीक है, एक से नौ तक संख्याओं का घन लिखना है। तो देखिए एक का घन एक होता है, दो का घन आठ होता है, तीन का घन सत्ताईस होता है, चार का घन चौंसठ होता है, पाँच का घन एक सौ पच्चीस होता है, छः का घन दो सौ सोलह, सात का तीन सौ तैंतालीस, आठ का पाँच सौ बारह, नौ का सात सौ उनतीस। आपको इतना पहले लिख लेना है, एक से लेकर के नौ तक इन संख्याओं का घन आपको यहाँ पे लिख लीजिए। ठीक है, उसके बाद देखिए कैसे अनुमान से घनमूल निकाला जाता है, इसको समझिए। संख्या दिया हुआ है तेरह सौ इकतीस। आपको क्या करना है कि इस संख्या को दाईं तरफ से देखिए, इधर से दायां इधर है, ठीक है, और बायां इधर है, तो दाईं ओर से आपको तीन का समूह बनाना है। देखिए तीन का समूह, तो तीन अंक ले लिए, एक है, तीन है, तीन है, तो तीन अंक का देखिए समूह बन गया और इसका हम जोड़ा लगा दिए, इस तरह से हम समूह बना दिए। उसके बाद देखिए इधर एक बच गया, ठीक है। अब इसको ध्यान से देखिए, यहाँ पे है तीन सौ इकतीस और इसका इकाई अंक एक है। तो आप देखिए कि किस संख्या के घन में इकाई अंक एक है। तो देखिए एक का घन हम किए तो एक आया, तो इकाई अंक कितना है, एक है। फिर देखिए दो का जब हम घन किए तो आठ आया, तो इसमें इकाई अंक आठ है, इसमें इकाई अंक सात है, इसमें इकाई अंक चार है, इसमें इकाई अंक पाँच है, इसमें इकाई अंक छः है, इसमें इकाई अंक तीन है, इसमें इकाई अंक दो है, इसमें इकाई अंक नौ है। तो हम देख रहे हैं कि सिर्फ एक ही संख्या है, एक, जिसका घन हम कर रहे हैं तो घन का इकाई अंक एक है, यानी कि वो संख्या एक है। ठीक है, तो इसके जगह पे आ जाएगा एक।
तीन सौ इकतीस के जगह पे एक आएगा, ठीक है। अब आगे देखिए ये एक है, तो एक किस संख्या के घन में आता है, तो एक देखिए एक का जब हम घन करेंगे तो एक होता है, यानी कि इसका जगह पे ये जो लिखा हुआ है इसका स्थान पे एक आएगा। तो हम कह सकते हैं कि ग्यारह का घन है ये लिखा हुआ, ठीक है, यानी कि जो संख्या है तेरह सौ इकतीस इसका हम घनमूल निकालेंगे तो ग्यारह आएगा। तो यहाँ देखिए तेरह सौ इकतीस इसका घनमूल कितना होगा, तो ग्यारह होगा। तो देखिए हम अनुमान लगा करके निकाल लिए कि इस संख्या का घनमूल ग्यारह होगा, ठीक है। आप इसका घनमूल अभाज्य गुणनखंड विधि से निकाल के देखिएगा ग्यारह आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए उनचास सौ तेरह है, इसका घनमूल ज्ञात करना है। यहाँ देखिए उनचास सौ तेरह अनुमान लगा करके, तो हम क्या करेंगे सबसे पहले कि जो संख्या दिया हुआ रहता है उसको दाहिनी ओर से, ठीक है, देखिए दाहिना इधर है, इधर से तीन का हम समूह बना लेंगे, तीन अंकों का। तो देखिए तीन अंकों का समूह बना लिए, उसके बाद एक अंक बच गया, इसको छोड़ दीजिए। अब यहाँ ध्यान दीजिए कि जो तीन अंक है इसमें इकाई अंक कितना है, तीन है, ठीक है। अब आप इसको देखिए कि किस संख्या के घन में इकाई अंक तीन है, तो देखिए इस संख्या के घन में इकाई अंक एक है, इसमें आठ है, इसमें सात है, इसमें चार है, इसमें पाँच है, इसमें छः है, देखिए इसमें तीन है, यानी कि सात संख्या के जब हम इसका घन किए तो घन में इकाई अंक कितना है, तीन है। और देखिए बाकी किसी में तीन नहीं है, सिर्फ संख्या सात का जब हम घन किए तो उसी में इकाई अंक हमको तीन मिल रहा है, यानी कि नौ सौ तेरह जो देख रहे हैं इसके स्थान पे लिखिएगा सात, क्योंकि सात संख्या का जब हम घन करेंगे तो इसका जो घन आएगा उसका इकाई अंक तीन होता है, तो सात लिख लिए। अब यहाँ पे देखिए चार है, तो चार को चार के जगह पे कौन सा संख्या यहाँ पे आएगा से समझिए। देखिए चार है तो एक का घन कितना होता है, एक का घन एक होता है, और दो का घन कितना होता है, आठ होता है, ठीक है। देखिए एक का घन एक होता है और दो का घन आठ होता है, ये चार है तो चार देखिए किसके नज़दीक में है, एक के ज़्यादा नज़दीक है कि आठ के ज़्यादा नज़दीक है, तो चार जो है एक के ज़्यादा नज़दीक है। देखिए एक के बाद होता है दो, तीन, उसके बाद चार हो गया। आठ से देखिए कितना दूरी पर है, चार के बाद देखिए पाँच होता है, छः होता है, सात होता है, तब जाके आठ होता है। तो देखिए इसके बीच में दो अंक का अंतर है और इसके बीच में तीन अंक का अंतर है। इसका मतलब ये हुआ कि चार जो है ये ज़्यादा नज़दीक किसके तरफ है, एक का ज़्यादा नज़दीक है, आठ से दूरी पे है। तो हम एक लेंगे, ठीक है, चार के जगह पे एक लिखेंगे। तो देखिए चार है तो चार के जगह पे एक लिख दिए।
तो उनचास सौ तेरह का घनमूल कितना होगा, सत्रह होगा। उनचास सौ तेरह का जब घनमूल आप निकालिएगा तो सत्रह होगा। देखिए अनुमान से हम निकाल दिए। अब अगला देखिए बारह हज़ार एक सौ सड़सठ है, बारह हज़ार एक सौ सड़सठ है, इसका घनमूल ज्ञात करना है अनुमान विधि से, अनुमान लगा करके, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, इकाई स्थान से, इकाई अंक से जो संख्या दिया हुआ है इसको हम दाहिनी ओर से तीन अंकों का समूह बनाते हैं। देखिए एक दो तीन अंक का हम एक समूह बना दिए। उसके बाद देखिए ये दो अंक बच गया तो इसको छोड़ दीजिए आप, ये बारह है तो बारह को रहने दीजिए। पहले आप इसको देखिए इकाई अंक कितना है, सात है। अब आप यहाँ देखिए कि किस संख्या का घन घन में इकाई अंक सात है। तो देखिए इकाई अंक सात है, ठीक है, यानी कि जब तीन का हम घन करेंगे तो जो घन आएगा उसका इकाई अंक सात होगा। बाकी किसी में देखिए सात नहीं होगा। एक से नौ तक संख्या में जब आप घन निकालिएगा तो किसी का इकाई स्थान पे सात नहीं होगा, सिर्फ तीन में है, यानी तीन का घन करेंगे तो सत्ताईस होता है, जिसमें इकाई अंक सात है। तो संख्या कौन सी है, तीन है, तो इसके जगह पे लिखाएगा तीन, यानी कि तीन संख्या का घन करने पर इकाई अंक पे सात होता है। तो यहाँ से हम पकड़ लिए कि तीन है। अब देखिए बारह है, तो बारह के स्थान पे यहाँ पे कौन सा अंक होगा से देखिए, बारह है तो बारह किसके बीच में है से देखिए। तो देखिए दो का घन और तीन का घन, इसके बीच में बारह है। देखिए दो का घन कितना होता है, आठ होता है, और तीन का घन कितना होता है, सत्ताईस होता है। तो बारह आठ और सत्ताईस के बीच में है। अब हमको ये चेक करना है कि बारह आठ के ज़्यादा नज़दीक है कि सत्ताईस के ज़्यादा नज़दीक है, ये चेक करना होता है। तो देखिए आठ और बारह के बीच में नौ दस ग्यारह ये तीन अंक है, और बारह और सत्ताईस के बीच में देखिए तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह, मतलब ये बहुत दूरी है, ठीक है। और आठ और बारह के बीच में काफ़ी कम दूरी है। देखिए आठ बारह के बीच में तीन ही अंक है और बारह सत्ताईस के बीच में देखिए तीन से अधिक अंक है। इसका मतलब ये होता है कि बारह जो है ये आठ के ज़्यादा करीब है, नज़दीक में है। तो हम इस घन को लेंगे, ठीक है, इस घन को नहीं लेंगे। तो देखिए दो है तो यहाँ पर हम ले लेंगे दो, यानी कि बारह हज़ार एक सौ सड़सठ का जो घनमूल होगा वो तेईस होगा। तो अनुमान लगा करके हम बता दिए कि इस संख्या का घनमूल तेईस होगा। तो यहाँ पे लिख दीजिएगा कि बारह हज़ार एक सौ सड़सठ का घनमूल तेईस होगा, ठीक है। देखिए एक संख्या और आपको सवाल में दिया हुआ है कि बत्तीस हज़ार सात सौ अड़सठ, इसका घनमूल निकालिए अनुमान लगा करके।
यहाँ देखिए बत्तीस हज़ार सात सौ अड़सठ है। तो अनुमान लगा करके घनमूल ज्ञात करने के लिए हम सबसे पहले क्या करते हैं कि जो संख्या दिया हुआ रहता है उसको दाहिनी ओर से, देखिए दाहिना इधर है, ठीक है, इधर से तीन अंकों का समूह बना लेते हैं। एक दो तीन अंकों का हम समूह बना लिए। उसके बाद देखिए बत्तीस बच गया तो बत्तीस को छोड़ दीजिए आप। अब यहाँ पे संख्या ये बन गया सात सौ अड़सठ, जिसमें इकाई अंक आठ है, ठीक है। अब आप इसको देखिए कि किस संख्या का घन में इकाई अंक आठ है। तो देखिए संख्या दो, जब इसका हम घन किए तो आठ आया, आठ में इकाई अंक कितना है, आठ है। बाकी इसमें देखिए कोई भी आप संख्या देखिए और इसका घन देखिए, घन का इकाई अंक आठ कहीं नहीं होगा, सिर्फ दो में ही आठ है, ठीक है, यानी कि दो। तो देखिए यानी कि इसके जगह पे दो लिखाएगा, क्योंकि दो का जब हम घन करते हैं तो इकाई अंक पे आठ आता है, ठीक है। बाकी एक से लेकर के नौ तक आप घन करके देख लीजिए, दो को छोड़ करके बाकी किसी भी अंक का जब घन करिएगा तो इकाई अंक इकाई अंक आठ नहीं आएगा, ठीक है, इकाई स्थान पे आठ नहीं आएगा, सिर्फ दो का ही घन करिएगा तो इकाई स्थान पे आठ आता है, इसलिए इसके जगह पे हम लिखे दो। अब देखिए बत्तीस है, ठीक है, तो बत्तीस को चेक करिए कि बत्तीस किस दो घनों के बीच में स्थित है। तो देखिए बत्तीस जो है तीन का घन और चार का घन, इसके बीच में ये स्थित है। तीन का घन कितना होता है, सत्ताईस होता है, और चार का घन कितना होता है, चौंसठ। तो बत्तीस देखिए बत्तीस सत्ताईस और चौंसठ के बीच में है, यानी कि तीन का घन और चार का घन के ये बीच में है। अब आप ये चेक करिए कि बत्तीस सत्ताईस के ज़्यादा नज़दीक है कि चौंसठ के ज़्यादा नज़दीक है। तो देखिए बत्तीस सत्ताईस के ज़्यादा नज़दीक है, क्योंकि सत्ताईस के बाद देखिए अट्ठाईस, उनतीस, तीस, इकतीस, उसके बाद बत्तीस हो जाता है। और बत्तीस के चौंसठ के बीच में देखिए तैंतीस, चौंतीस, पैंतीस, छत्तीस, सैंतीस, मतलब बहुत सारा अंक है, संख्या है, ठीक है। तो सत्ताईस और बत्तीस के बीच में एक, दो, तीन, चार, चार ही संख्या है, जबकि चौंसठ बत्तीस के बीच में देखिए चार से अधिक संख्या है। तो इससे ये पता चलता है कि बत्तीस सत्ताईस के ज़्यादा नज़दीक है। और सत्ताईस किसका घन होता है, तीन का होता है, यानी कि इसके जगह पे बत्तीस के जगह पे हम तीन लिखेंगे, ठीक है।
अगर बत्तीस चौंसठ के ज़्यादा नज़दीक होता तो फिर हम चार लिखते, लेकिन हम देख रहे हैं कि बत्तीस तीन के ही ज़्यादा नज़दीक है, सत्ताईस के ही ज़्यादा नज़दीक है, और सत्ताईस किसका घन होता है, तीन का, तो बत्तीस के जगह पे हम तीन लिख दिए। यानी कि जो संख्या दिया हुआ है बत्तीस हज़ार सात सौ अड़सठ, इसका घनमूल बत्तीस होगा। देखिए बत्तीस हज़ार सात सौ अड़सठ, इसका घनमूल अनुमान विधि से जब हम निकाले तो कितना आया, बत्तीस आया। ठीक है, ये आपका उत्तर हो गया।